हेलो दोस्तों, मैं अभिषेक कुमार स्वागत करता हूँ Kodular के इस नए सीरीज़ में। इस सीरीज़ का छठा वीडियो है। आज हम लोग बात करने वाले हैं इमेज और लेवल के ऊपर। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे अपना प्रोजेक्ट ओपन कर लिया है। यहाँ पे देख सकते हैं इस यूजर इंटरफेस के अंदर इमेज है और इसके बाद लेवल है। तो हम लोग दोनों आज इसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं लेआउट के अंदर जाकर एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट ले लेता हूँ। मैंने पहले से यहाँ पे लिया हुआ है, तो इसके इसके अंदर एक और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट लिया हूँ। इसके बाद एक स्पेस लिया हूँ। स्पेस के हमने कॉमन प्रॉपर्टी में हाइट को ऑटोमेटिक और विड्थ को बीस परसेंट कर दिया हूँ, बीस पिक्सल कर दिया हूँ। इसके बाद हॉरिजॉन्टल का अलाइनमेंट में सभी को सेंटर कर दिया हूँ। इसके बाद हम लोग बैकग्राउंड कलर को मैं ऐसे ही रहने देता हूँ। और इसके बाद हम लोग आते हैं यूजर इंटरफेस के अंदर और एक इमेज जो है दूसरा हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट के अंदर ड्रॉप कर देते हैं। इसके बाद हाइट हाइट जो है उसको मैं कर देता हूँ फिफ्टी, विड्थ भी मैं कर लेता हूँ फिफ्टी फिफ्टी। इसके बाद हम लोग जो इमेज है, इमेज है यहाँ पे नहीं अपलोड किए हैं, तो सबसे पहले मैं एसेट में जाकर एक इमेज को अपलोड कर लेता हूँ। यहाँ पे अपलोड अपलोड हो गया है। हम लोग जाकर इमेज के अंदर मैं चूज कर लेता हूँ डाउनलोड फ्लैट पीएनजी। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो आइकन है वो चेंज हो चुका है। इसके बाद हम लोग आते हैं आगे की ओर। स्क्रीन का जो बैकग्राउंड कलर है, मैं यहाँ पे स्क्रीन का बैकग्राउंड कलर वाइट कर देता हूँ। डार्क यहाँ अच्छा नहीं लग रहा है, यहाँ पे वाइट सेट हो गया है। हम लोग हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट के अंदर सबसे पहले मैं जाता हूँ। इसके बाद हम लोग कॉमन प्रॉपर्टी में जाकर जो अलाइनमेंट है वह हॉरिजॉन्टल अलाइनमेंट, इसको राइट कर देते हैं। यहाँ पर राइट किया हुआ है पहले से, तो मैं राइट कर देता हूँ। यहाँ पे वर्टिकल अलाइनमेंट सेंटर कर देता हूँ। इसके बाद बाकी सारा चीज़ ऐसे ही रहने देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा आइकन जो है राइट साइड में है। इसको मैं क्लिकेबल करता हूँ ताकि जब भी क्लिक हो तो हमारे एक बटन की तरह काम करे, क्योंकि आज इस, इसी पे वीडियो है। इसके बाद हम एक लेवल जो है एक हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट के अंदर डाल देता हूँ और उसके बाद लेआउट में जाकर एक स्पेस को ले लेता हूँ। यहाँ पे स्पेस डाल दिया। इसके बाद जो लेवल का है उसमें लेवल के कॉमन प्रॉपर्टी में जाकर क्लिकेबल को ऑन करता हूँ ताकि ये भी क्लिक हो तो कुछ वर्क हो। इसके बाद हम लोग जो फॉन्ट साइज चेंज करने वाले हैं तो यहाँ बोल्ड करता हूँ पहले। फॉन्ट साइज के वो मैं कर देता हूँ एटीन एटीन। इसके बाद हम लोग आते हैं आगे जो फॉन्ट I F C, इसके बारे में आज हम लोग बताएंगे फुल डिटेल में, तो अभी वेट करें। इसके बाद हम लोग हाइट को ऑटोमेटिक रहने देता हूँ और विड्थ को मैं कर देता हूँ। यहाँ पे पहले टेक्स्ट चेंज करता हूँ, टेक्स्ट को मैं कर देता हूँ क्लिक टू डाउनलोड। अब हम लोग यहाँ पे सबसे पहले लेवल के कॉमन प्रॉपर्टी में जाते हैं और इसका जो विड्थ है उसको मैं फिल पेरेंट कर देता हूँ। इसके बाद स्पेस के प्रॉपर्टी में जाकर विड्थ को मैं ट्वेंटी पिक्सल कर देता हूँ, ट्वेंटी पिक्सल, ताकि हमारा जो लेवल है कुछ साइड में रहे। अब इसके बाद हमारा पूरा डिजाइनिंग पार्ट कंप्लीट हो चुका है। अब हम लोग एक स्पेस लेता हूँ जो कि इमेज और हॉरिजॉन्टल अरेंजमेंट को सेपरेट करेगा, बॉटम से भी और टॉप से भी। मैं इसका जो हाइट जो है मैं बीस पिक्सल ट्वेंटी पिक्सल रहने देता हूँ। इसके बाद जो अपर साइड में स्पेस है उसका मैं हाइट को कर देता हूँ फिल पेरेंट। यहाँ पे अब हम लोग चलते हैं ब्लॉक सेक्शन में।
यहाँ पे हमारा दो कंपोनेंट है, सबसे पहले है इमेज टू और लेवल वन। यहाँ पे इमेज टू है और यहाँ पे लेवल वन है, यहाँ पे लेवल वन है। तो सबसे पहले इमेज टू में बात करें तो हम लोग सबसे पहला ब्लॉक है when image to click, इसके बाद है when image two long click, clear tint colour, animation. Tint colour के बारे में अगली वीडियो में हम लोग सेपरेट वीडियो में बताएंगे आप लोग को। इसके बाद है इमेज Animation, यहाँ पे Animation नेम डालने पर आपका इमेज जो है एनिमेट करेगा। इसके बाद है क्लिकेबल, जो कि आपका डिजाइनर पार्ट में मिलता है। इसके नीचे जो भी इवेंट है वो सारा आपको डिजाइनर पार्ट में मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इमेज पिक्चर, जो पिक्चर जो सेलेक्ट करते हैं उसके बारे में। तो सबसे पहले मैं इमेज टू क्लिक ब्लॉक को ले लेता हूँ। इसके बाद हम लोग नोटिफायर में जाकर एक शो अलर्ट नोटिस का ब्लॉक ले लेता हूँ, शो अलर्ट नोटिस, और नोटिस हमारा होगा डाउनलोडिंग। तो पहले स्ट्रिंग ले लेता हूँ, इसके बाद डाउनलोडिंग लिख लेता हूँ। ओह सॉरी, कैप्स लॉक में D O W N L O A D I N G downloading. तो ये हमारा हो चुका है। अब जब भी हमारा इमेज टू जब क्लिक हो तो क्या हो, हमारा डाउनलोडिंग का एक नोटिफायर अलर्ट शो करेगा। तो हम लोग जा कर के कंपेनियन को अपने मोबाइल के थ्रू कनेक्ट कर लेता हूँ। सबसे पहले टेस्ट पे क्लिक कर लेता हूँ और अपने मोबाइल को कनेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे एक टेस्ट कनेक्ट, यहाँ पे थोड़ा देर लेट हो सकता है क्योंकि हमारा जो नेटवर्क है वो थोड़ा स्लो है, तो आप वेट कर लीजिएगा। यहाँ पे मेरा कनेक्ट हो रहा है। और वॉइस यदि आपको कुछ अलग सुनाई दे तो वो बारिश हो रहा है, इसी कारण थोड़ा सा वॉइस हो सकता है क्लियर नहीं आ सकता है, तो उसके लिए हमको माफ़ कर दीजिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो कंपेनियन है वो कनेक्ट हो चुका है। अब जैसे ही हम लोग इमेज पे क्लिक करते हैं तो हमारा डाउनलोडिंग का एक अलर्ट शो करता है। अब हम लोग आगे बात करें तो इमेज टू में जाते हैं, फिर से यहाँ पे एक और ब्लॉक है लॉन्ग क्लिक, यानी कि जब हमारा इमेज जो है लॉन्ग क्लिक हो तो हमारा क्या होना चाहिए, यानी कुछ देर तक क्लिक किए हुए रहें तो हमारा क्या होना चाहिए। तो हम उसमें भी हमारा क्या है नोटिफायर एक अलर्ट शो करेगा। यहाँ पे रिफ्रेश कर लेते हैं। जैसे ही हम जब इस इमेज को लॉन्ग क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं हमारा डाउनलोडिंग का एक फिर से नोटिफायर दिखाई देता है। हम लोग आगे बढ़ते हैं, सब पहले से ही डिफ़ॉल्ट कर लेते हैं, जैसे कि इमेज टू क्लिक मैं रहने देता हूँ, इसको मैं डिलीट करता हूँ। इसके बाद इमेज टू में हम लोग आते हैं क्लियर टिंट इमेज, इसके आगे बताएंगे। यहाँ पे Animation है, इन Image animation. तो इसके लिए हम लोग को पहले सबसे पहले Animation एंड स्टाइल को जाना पड़ेगा। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा Animation स्टाइल है, इसी में से एक यूज कर लेता हूँ मैं। तो सबसे पहले एक एम्प्टी स्ट्रिंग लेकर उसमें पेस्ट कर लेता हूँ Animation स्टाइल नेम, यहाँ पे ले पेस्ट कर दिया। ScrollRight, यानी कि जब भी हमारा क्लिक हो बटन तो हमारा जो बटन जो है यानी कि जो इमेज है वो स्क्रॉल कर, जैसे कि आप देख सकते हैं कंपेनियन में हमारा जो इमेज है स्क्रॉल कर रहा है राइट साइड की ओर।
तो अब यहाँ पे नोटिफायर को मैं जोड़ता हूँ। अब जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो एक नोटिफायर भी शो होगा और इमेज हमको राइट साइड में स्क्रॉल होगा। तो ये था एनिमेशन का वीडियो, एनिमेशन का ब्लॉक। इसके बाद हम लोग आते हैं क्लिकेबल में। तो क्लिकेबल आपको डिजाइनिंग में मिल जाएगा, बाकी यहाँ पे सारा चीज़ आपको डिजाइनिंग में मिल जाएगा। और यहाँ पे देख सकते हैं एक बटन में है रोटेशन एंगल का ऑप्शन, इसको हम लोग डिजाइनर पार्ट में भी जाके चेंज कर सकते हैं। तो डिजाइनर पार्ट में आकर इमेज के कॉमन प्रॉपर्टी में मैं जाकर 90 डिग्री कर देता हूँ रोटेशन एंगल। तो हमारा जब भी जो इमेज लोड होगा वो हमारा रोटेट होकर होगा, जैसे कि आप देख सकते हैं कंपेनियन में। तो मैं इसे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ, यानी जीरो डिग्री कर देता हूँ अभी तत्काल के लिए। यहाँ पे मैं जीरो जीरो कर देता हूँ ताकि जो हमारा जैसा था आइकन वैसा ही रहे, कोई भी रोटेशन एंगल नहीं हो। इसमें देख सकते हैं हमारा कंपेनियन रिफ्रेश हो चुका है और हमारा जो आइकन है सीधा हो चुका है। आप चाहें तो ब्लॉक में भी कर सकते हैं इस ब्लॉक के सहारे। यहाँ पे देख सकते हैं जब मैं बटन पे क्लिक कर रहा हूँ तो हमारा रोटेशन भी हो रहा है और नोटिफायर भी हो रहा है। अब यदि हम करते हैं तो हमारा ओनली नोटिफायर शो हो रहा है। यहाँ पे रिफ्रेश पहले कर लेता हूँ। देख सकते हैं जब हम मैं क्लिक किया तो यहाँ पे एनिमेशन रुक चुका है और यहाँ पे रोटेट होकर के एक नोटिफायर शो हुआ। मैं इस सबको डिलीट कर देता हूँ, मैं सिर्फ इसे रहने देता हूँ। अब हम लोग फिर से इमेज में जाता हूँ, इमेज टू में जाता हूँ। इसके बाद नीचे देख लेता हूँ कोई ब्लॉक, यहाँ पे इमेज पिक्चर आप चेंज कर सकते हैं जो कि आप डिजाइनर पार्ट में भी करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे पूरा सारा कंप्लीट हो चुका है इमेज का प्रॉपर्टी। यहाँ पे जाते हैं पहले लेवल में। लेवल में भी वही ब्लॉक मिलता है, when click और when long click. यहाँ पे एनिमेशन स्टाइल है जो कि पहले मैं बता चुका हूँ, बैकग्राउंड कलर है, क्लिकेबल है, सारा चीज़ डिजाइनर पार्ट वही है। इसके बाद और नीचे बढ़ने पर हमको मिलता है Font typeface इंपोर्ट, यानी जो भी आप कस्टम फॉन्ट यूज कर सकते हैं इस लेवल के लिए। यहाँ पे मार्जिन है, यानी कि मार्जिन लेफ्ट राइट साइड या बॉटम साइड से कितना मार्जिन आपको छोड़ना है यहाँ पे छोड़ सकते हैं आप एक नंबर के यूज करके करके। इसके बाद हमारा अगला ब्लॉक है लेवल marquee. लेवल marquee का मतलब होता है जो लेवल की कोई कोई लेवल होता है जो ऑटोमेटिक अपने आप वो आगे की ओर बढ़ते रहता है, यानी कि मूव करता रहता है, उसी का मतलब होता है लेवल marquee. तो उसके बारे में हम लोग डिजाइनर पार्ट में जाकर बताएंगे। यहाँ पे हम लोग सबसे पहले ऊपर की ओर जाते हैं और when level click का ऑप्शन को ले लेते हैं और नोटिफायर के ब्लॉक को डुप्लीकेट करके लेवल से अटैच कर देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं जब मैंने क्लिक किया था डाउनलोडिंग का नोटिफायर हो रहा है, क्योंकि मैंने यहाँ पे चेंज नहीं किया था, स्ट्रिंग में जो टेक्स्ट है उसे चेंज नहीं किया था, तो मैं यहाँ पे चेंज कर लेता हूँ। Click download button to click, यानी कि जब भी हमारा डाउनलोड लेवल पे क्लिक है, जो लेवल है उस पर क्लिक होगा तो हमें एक नोटिफायर शो होगा, वो नोटिफायर होगा क्लिक डाउनलोड बटन टू, यहाँ पे हमारा टू डाउनलोड, यहाँ पे देख सकते हैं हमारा हो चुका है। अब मैं जैसे ही लेवल पे क्लिक करते हैं तो देख सकते हैं कि एक नोटिफायर शो हो रहा है जो मैंने नोटिफायर राइट किया था। यहाँ पे अगले ब्लॉक पे चलते हैं, when level to level जो है लॉन्ग क्लिक, यानी कि when level long click, यहाँ पे इसे डिसेबल कर देता हूँ। अब मैं जैसे ही लेवल पे लॉन्ग क्लिक करता हूँ तो हमारा एक फिर से एक नोटिफायर शो होता है।
तो ये दोनों ब्लॉक का वर्क था जो कि इमेज के ही तरह था। मैं इसे अब डिलीट कर देता हूँ और जो इसका था मैं इसी के साथ अटैच कर देता हूँ। इसके बाद इसे डिलीट करके इसे इनेबल कर देता हूँ। हमारा एक पूरा काम हो चुका है। अब लेवल के अगले ब्लॉक पे चलते हैं। यहाँ पे Animation, सेट Animation स्टाइल, मैं इसे हटाकर इससे अटैच कर देता हूँ। अब मैं जैसे ही लेवल पे क्लिक करूँगा तो एक Animation के साथ हमारा लेवल का टेक्स्ट भी साथ में रहेगा। तो देख सकते हैं हमारा Animation हो रहा है, यहाँ पे लेवल का टेक्स्ट भी है। अब इसके बाद शैडो आप सेट कर सकते हैं, इसका बैकग्राउंड कलर सेट करते हैं सकते हैं। इसके बाद marquee है, और marquee के समझने के हम लोग डिजाइनर पार्ट में चलते हैं पहले, और लेवल के एडवांस प्रॉपर्टी में चले जाते हैं। एडवांस प्रॉपर्टी पे क्लिक करते हैं और नीचे की ओर देख सकते हैं हमारा H T M L format है, हैज मार्जिन एंड marquee है। तो marquee को मैं इनेबल कर देता हूँ। मैं जैसे ही इनेबल करता, करता हूँ तो देख सकते हैं हमारा जो वेबसाइट का जो मोबाइल है, मोबाइल में जो है यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो टेक्स्ट है वो आगे की ओर राइट साइड में लेफ्ट साइड की ओर जा रहा है। तो ये अभी कंपेनियन में नहीं अप्लाई हो रहा है क्योंकि हमारा टेक्स्ट जो है छोटा है। मैं यहाँ पे टेक्स्ट बड़ा कर देता हूँ और रिफ्रेश करने के बाद जैसे ही देख सकते हैं हमारा जो है ये कंपेनियन में भी वर्क कर रहा है। हमारा जो टेक्स्ट है वो ऑटोमेटिक मूव कर रहा है लेफ्ट की ओर। तो ये था। अब मैं इसे पुनः डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ, जो भी एक्स्ट्रा टेक्स्ट था उसे मैं डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पे डिलीट कर दिया है। हमारा जो है अब हम लोग एडवांस प्रॉपर्टी में जाकर मैं marquee को जो है डिसेबल कर देता हूँ। इसके बाद हमारा नीचे है रोटेशन एंगल, यानी कि आप इमेज की तरह आप टेक्स्ट को भी रोटेट कर सकते हैं, आप जितना डिग्री से चाहें। यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, फिर से यहाँ पर 90 डिग्री लेता हूँ। जैसे ही मैंने किया रिफ्रेश तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो टेक्स्ट है वो 90 डिग्री के एंगल से यहाँ पे रोटेट हो चुका है। मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फिर से कर देता हूँ जीरो जीरो, यानी कि हमारा हॉरिजेंटल ही रहने देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा हॉरिजेंटल हो चुका है। अब हम लोग जो Font typeface के बात कर रहे हैं तो उसी के बारे में हम लोग बात करने हैं। आप चाहें तो यहाँ से आप ब्लॉक से भी चेंज कर सकते हैं और डिजाइनर पार्ट से भी चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे ब्लॉक का यूज करने वाला हूँ। तो यहाँ पे ऊपर में देख सकते हैं होगा Font typeface इंपोर्ट। अब हम लोग इसके लिए पहले सबसे पहले एक फ़ॉन्ट डाउनलोड करने पड़ेगा जो कि गूगल फ़ॉन्ट हमको प्रोवाइड करता है, या कोई भी फ़ॉन्ट आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं गूगल फ़ॉन्ट यूज कर रहा हूँ, यहाँ पे ओपन कर लेता हूँ। सबसे पहले मैं यहाँ पे ए वाला जो है ए वाला फ़ॉन्ट यूज कर लेता हूँ। इसके बाद हम लोग डाउनलोड फैमिली ऊपर में जो बटन है उस पर क्लिक करके यहाँ पे डाउनलोड कर लेता हूँ। ओपन विथ ओके, ठीक है, ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे मैं सबसे पहले कॉपी करके इसे डेस्कटॉप पे पेस्ट कर लेता हूँ ताकि हमारे इंपोर्ट करने में आसानी हो, हमारे एसेट में इंपोर्ट करने में आसानी हो। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा डेस्कटॉप पे आ चुका है। हम लोग फिर से Kodular में जाते हैं। यहाँ पर सबसे पहले एक टाइप को क्लोज कर देता हूँ। इसके बाद हम लोग एसेट में जाता हूँ और अपलोड फाइल पे करता हूँ और यहाँ पे चूज कर लेता हूँ। सबसे पहले जो फ़ॉन्ट डाउनलोड किया था उसको मैं चूज करके यहाँ पे अपलोड करता हूँ। कहाँ गया यार, हाँ यहाँ पे देखिए ये फ़ॉन्ट है, यहाँ पे अपलोड कर लेता हूँ। अब जैसे ही अपलोड हो जाएगा मैं इसका जो नेम है यहाँ पे कॉपी करके एक एम्प्टी स्ट्रिंग में पेस्ट करके उसे यूज करूँगा। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं यहाँ पे कॉपी कर लिया हूँ। अब हम लोग जाते हैं ब्लॉक सेक्शन में। ब्लॉक सेक्शन में आकर हम लोग सबसे पहले लेवल वन में आकर उस जो है Font typeface का जो ऑप्शन था उसे मैं चूज कर लेता हूँ। यहाँ पे level one font typeface import, यहाँ पे इस ब्लॉक को ले लेता हूँ और अटैच कर देता हूँ लेवल वन क्लिक के साथ। इसके बाद हम लोग एम्प्टी स्ट्रिंग लेकर जो भी आपने फाइल नेम कॉपी किया था उसे मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पे पेस्ट कर दिया। अब इसके बाद हम लोग जो कंपेनियन को है यहाँ पे टेस्ट में करके यहाँ पे रिफ़्रेश कर लेता हूँ। सबसे पहले देखो जैसे ही रिफ़्रेश किया हम देख सकते हैं जो हमारा जो लेवल का जो टेक्स्ट है उसका फॉन्ट जो है चेंज हो चुका है। यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही स्मॉल दिखाई दे रहा है, छोटा दिखाई दे रहा है। तो मैं सबसे पहले लेवल वन में जाकर उसका साइज़ जो है मैं चेंज कर लेता हूँ। यहाँ पे फॉन्ट साइज़, फॉन्ट साइज़ को मैं अटैच कर देता हूँ पहले लेवल क्लिक पे। इसके बाद हम लोग आते हैं मैथ में। मैथ में आने के बाद हमारा जो थर्टी यहाँ पे फॉन्ट साइज़ रख देता हूँ। इसके बाद फिर से यहाँ पे रिफ़्रेश करता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं हमारा कंपेनियन रिफ्रेश हो चुका है। और जैसे ही हम लेवल वन पे क्लिक करते हैं तो हमारा जो फॉन्ट है और फॉन्ट का साइज़ जो है वो सारा चीज़ चेंज हो चुका है, यानी कि लेवल टेक्स्ट का जो फॉन्ट है वो भी चेंज हो चुका है और साइज़ भी चेंज हो चुका है। इसके बाद हम लोग देख सकते हैं बहुत सारे लेवल वन का ब्लॉक है जो कि आप डिजाइनर पार्ट में भी चेंज कर सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। और हाँ, यदि आपको कोई वॉइस में प्रॉब्लम है तो उसके लिए आप माफ़ कर दीजिएगा क्योंकि आज बहुत बारिश हो रही है। धन्यवाद।